हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज का जो सेशन ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला आपके लिए, क्योंकि अभी जितने भी एग्जाम्स हुए हैं CTET का तो बाईस तेईस का, इसमें जितने तरह के सवाल पूछे गए हैं मैथ में, उन सारे टाइप को आपको एक ही वीडियो में मैं दूंगा। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन देखिए आपका घनाभ का है, यानी आयतन चैप्टर से। दोस्तों क्वेश्चन कहता है कि एक घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः 10 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर है, तो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, ऑप्शन आपके सामने है, आप वीडियो को पॉज करिए और इसको पहले बनाइए, क्योंकि एग्जाम चल रहा है। अगर आपकी तैयारी नहीं है तो समझिए कि बहुत गड़बड़ वाली बात है। ये सब क्वेश्चन बनना चाहिए आपसे। घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता बताइए। अंग्रेजी में दोस्तों कहा जाए तो इसी को कहता है लेटरल सरफेस एरिया। और जब जब किसी क्वेश्चन में पृष्ठीय क्षेत्रफल लिखा रहे तो आप समझ जाइए कि वो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात कर रहा है, क्योंकि अगर संपूर्ण की बात नहीं कहता तो घनाभ में लिखता चारों दीवारों का क्षेत्रफल। तो चारों दीवारों का क्षेत्रफल नहीं लिखा हुआ है तो संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल का बात कर रहा है। तो संपूर्ण पृष्ठ दोस्तों क्या होता है, two into L L B plus B H plus L H. Okay दोस्तों, देखिए आपके ऑप्शंस आपके सामने दिया गया है और इस तरह से आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। देखिए एल का मान दोस्तों कितना है 10, बी का मान 8 और एच का मान 6। बच्चा वाला क्वेश्चन है, तुरंत इसको क्लिक करो। देखिए दो गुने एल बी, एल बी मतलब कि 10 गुने 8 80, बी एच यानी 8 गुने 6 48 और एल एच मतलब 10 गुने 6 60। अब देखिए 60 और 48 108 हो गया, 108 और 80 यानी 188। 188 को डबल करोगे तो देखिए आपके ऑप्शन नंबर डी में ही केवल 6 दिया हुआ है लास्ट में। एग्जाम में आपको बनाने के साथ साथ दिमाग एकदम खुला होना चाहिए, यानी आपको यह भी समझ में आना चाहिए कि हम भाई यहां बिना गुना के भी मार सकते हैं। जब 188 को 2 से गुना करोगे तो 8 दूनी 16 यानी अंत में 6 आएगा, बाकी जो भी आना हो। तो आपका देखिए जो ऑप्शन दिया गया है 240, 480, 188, 376, इसमें केवल ऑप्शन नंबर डी में देखिए 6 दिया गया है, यानी 376 इसका सही उत्तर होगा। एग्जाम में एक एक चीज, एक एक छोटा छोटा जो ट्रिक होता है वो आपको टाइम बचाता है। CTET के विद्यार्थियों का ये हमेशा एक शिकायत रहता है कि सर टाइम एडजस्ट नहीं हो पा रहा। भाई कैसे होगा, यहाँ बच्चा वाला क्वेश्चन में तुम जो है क्या कर रहे हो, टाइम लगा रहे हो। जिस क्वेश्चन का औकात नहीं है उसको तुम टाइम दे रहे हो, बताओ कहां से होगा। जिसकी औकात हो टाइम उसी में दिया जाए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला सवाल देखिए, इस सवाल को अब आप परसेंटेज से जोड़िए या सरलीकरण से जोड़िए। मेरा माने तो यह सवाल Number system के सरलीकरण टॉपिक से है, ठीक है। और आप जान रहे हैं कि CTET अभी Number system से भर भर के क्वेश्चन पूछ रही है, तो आप कोशिश करिए इस सवाल को बनाने का, एक्स का मान निकालिए, सभी कोई कोशिश करिए। देखिए 590 का एक्स परसेंट माइनस ग्यारह पॉइंट आठ। देखिए आपको एक बात ध्यान रखना है कि किसी भी अगर व्यंजन को आप सॉल्व कर रहे हैं, किसी भी व्यंजक को सॉल्व कर रहे हैं यानी इक्वेशन को सॉल्व कर रहे हैं, तो प्लस और माइनस इक्वेशन को बांटने का काम करता है, ध्यान रखिएगा। तो ये जो आपका एक्सप्रेशन, सॉरी इक्वेशन नहीं एक्सप्रेशन, तो ये जो आपका मान है ये उड़ के उस पार जाएगा तो प्लस हो जाएगा, यानी यहां होगा 590 का एक्स परसेंट, ठीक है, का मतलब गुना हो गया। अब ये जब वहां जाके जुड़ेगा तो 36 और 11 बोलो कितना आ गया, सैतालीस, यानी दो सौ सैतालीस पॉइंट आठ है ना, आठ हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग क्या करेंगे, x का जब मान निकालेंगे तो भाई x का मान निकालने के लिए जो नीचे है वो ऊपर जाएगा और जो ऊपर है वो नीचे आएगा, बस इतना ध्यान रखना है। जो नीचे है वो ऊपर जाएगा और जो ऊपर है वो नीचे आएगा। 590 ऊपर था नीचे चला गया, 100 नीचे था ऊपर चला गया, तो भैया यहां से देखो डबल जीरो एक जीरो यहां से आ गया, तो ये और ये तो कट गया। अब आपको देखना है केवल ये कि हम इसको कैसे कटाएं, ठीक है। आप में से कई लोग जब यहां फंसेंगे तो भैया उनसठ से भाग करना शुरू कर दिए होंगे। आप में से कई लोग भाग नहीं करना है, भाग नहीं करना है मास्टर जी लोग, भाग देखो क्यों नहीं करना है। अब देखिए उनसठ यानी 59 से कटाना है इसको, और इसके अंत में आठ है और यहां अंत में क्या दोस्तों है, नौ है। तो नौ के कितने बार पहाड़ा पढ़ने पर अंत में आठ आता, बताइए आप लोग, पढ़े लिखे हैं ना, पहाड़ा पढ़िए। नौ दूनी अठारह, यानी कि अंत को दो बार, दो बार पढ़ने पे आठ आता है, तो अंत में दो बार, दो तो भाई एक ही ठो में है, बयालीस हो गया उत्तर। यानी इसको हम बयालीस बार में काट दिए, बिना काटे कैसे कटता समझ में आ रहा है। ये सब टेक्निक आपको जरूर अपनाना है, तभी एग्जाम में आप औरों से आगे रहेंगे। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन चलते हैं। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने है, और एक से तीस तक सम संख्याओं का योग निकालना है। अभी जो जितने भी लोग CTET दे करके आए हैं, आप उससे बात करिए और देखिए, उससे पूछिए कि गणित में क्या लगातार संख्याओं वाला क्वेश्चन दिया था? बिल्कुल दिया था, चाहे वो औसत से दिया हो, योग से दिया हो, यानी क्रमागत योग पूछा हो, या क्रमागत संख्याओं का औसत से क्वेश्चन दिया हो, जरूर क्वेश्चन दे रहा है। तो एक से तीस तक के सम संख्याओं का योग निकालने के लिए आपके पास दो तरीके हैं, एक जो अभी हम बताने वाले हैं और एक जो आप जानते हैं पहले से कि भाई दो चार छह आठ सबको लिख के जोड़ डालो, है ना। इसके अलावा अगर कुछ आपको आता है तो कमेंट करिए और अपना उत्तर बताइए कि इसको, इसका को क्या उत्तर होने वाला है। तो देखिए आपको ध्यान रखना है कि एक से तीस तक जब गिनती करेंगे तो भैया पंद्रह गो विषम मिलेगा, पंद्रह गो सम मिलेगा, पंद्रह गो सम संख्या मिलेगा और पंद्रह गो विषम संख्या मिलेगा। हमको विषम से कोई मतलब नहीं है, हमको सम से मतलब है, ठीक है। तो जब लगातार संख्याएं दी गई हो और सम संख्या दी गई हो, ठीक है, उसका योग निकालना हो तो भाई क्या करो कि पंद्रह और इसका ठीक अगला संख्या क्या होता है, सोलह, पंद्रह होता है और अगला क्या होता है दोस्तों, सोलह होता है। तो आप पंद्रह गुने सोलह करके आप गुना कर दीजिए, ठीक है। तो जब पंद्रह गुना सोलह गुना कीजिएगा तो आपका जो उत्तर आएगा वही देखिए आपके ऑप्शन में मैच करेगा। अब गुना करने का आपको एक टेक्निक बता रहे हैं, ध्यान से सुनो, ठीक है। बहुत तरह के ट्रिक आप यूट्यूब पे देखे हुए हो, लेकिन हम जो बता रहे हैं ना वो एक आधार है, उसी से आपका कैलकुलेशन मजबूत होगा। देखिए अगर यहाँ पंद्रह गुने पंद्रह होता, सबको पता भाई दो सौ पच्चीस होता, पंद्रह का स्क्वायर, लेकिन पंद्रह को सोलह से गुना करना है, यानी पंद्रह तक ही नहीं पढ़ना है, एक और पढ़ना है। तो पंद्रह गुने पंद्रह दो सौ पच्चीस, एक बार और पढ़ना है, यानी पच्चीस से पंद्रह और शामिल करना है, तो पच्चीस पंद्रह चालीस, देखिए आपका ऑप्शन में है दो सौ चालीस। मजा आ रहा है कि नहीं? ठीक है, तो इस तरह से आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे दोस्तों। अब देखिए आपको इसमें एक चीज और समझाते हैं कि इसमें क्या करेगा कि कभी-कभी एक से तीस के बीच सम संख्याओं का योग बताइए। तो एक से तीस तक के बीच, एक से तीस के बीच, तो तीस के बीच में आप बोलिए तीस को लेंगे सम संख्या में, नहीं लेंगे, अट्ठाईस तक ही लेंगे, तब वहां सम संख्या चौदह को ही मिलेगा। बात समझ में आ रहा है कि नहीं? लेकिन एक से तीस तक विषम संख्या कितना होगा बताओ? एक से तीस तक विषम संख्या पंद्रह ठो होगा, जैसा भी आपको बताया मैंने। लेकिन एक से तीस के बीच विषम संख्या, एक से तीस के बीच, तो भैया वो भी कितना होगा? वो भी होगा चौदह ही होगा, क्योंकि एक विषम संख्या तो है लेकिन एक और तीस के बीच की बात बोल रहा है, तो एक नहीं लेंगे, तीन से गिनेंगे ना और उनतीस तक गिनेंगे। बात समझ में आ रहा है आप लोग को? ठीक है, तो ये छोटी छोटी बातें आपको समझा रहे हैं, इसको बड़े गौर से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट मैं बता रहे हैं आपको। ठीक है, अगला क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों। अगला सवाल देखिए आपकी स्क्रीन पर है और बहुत ही छोटा सा सवाल, लेकिन बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट को चेक करेगा ये आपका, और इस तरह का बेसिक कॉन्सेप्ट आपके एग्जाम में बहुत जरूरी है। तो बताइए इसका उत्तर क्या होगा। क्वेश्चन सॉरी क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा दो सौ दस का गुणनखंड नहीं है। तो भाई आप लोग पहले ये बताओ हमको कि गुणनखंड समझते हो आप लोग? गुणनखंड का एक और नाम है अपवर्तक, अंग्रेजी में एक और नाम है फैक्टर। अब भले आपको कुछ समझ में आ रहा हो कि भाई गुणनखंड क्या होता है, तो गुणनखंड वो संख्याएं होती है जो किसी संख्या को पूर्णतः काट दे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, अगर हम 30 का गुणनखंड ढूंढेंगे तो भाई एक भी होगा, दो भी होगा, तीन भी होगा, पांच भी होगा, छह भी होगा और दस भी होगा, पंद्रह भी होगा और तीस भी होगा। यानी 30 इन संख्याओं से कट रही है, तो ये सभी के सभी संख्या दोस्तों क्या गुणनखंड होंगे। इसको अभाज्य गुणनखंड नहीं की बात नहीं कर रहे, ध्यान देंगे, अभाज्य गुणनखंड अलग चीज है। अभाज्य गुणनखंड देखिए क्या होगा इसका, दो तिया छः और छः पंचे तीस, ये इसके अभाज्य गुणनखंड है, ठीक है। और ये सब दोस्तों क्या है, गुणनखंड है, तो दोनों में अंतर है। आप ध्यान से क्वेश्चन बनाएं। तो इसमें देखिए आपका ऑप्शन दिया गया है 35, 21, 42 और 40। ओके दोस्तों, तो इसमें से आपको देखना है कि कौन सी ऐसी संख्या है जो 210 को नहीं काट सकती है, तो वह दोस्तों है 40, क्योंकि 210 को आप 40 से नहीं काट पाओगे, क्योंकि ऐसे काटोगे बचेगा 4 और ऊपर में 21, ये कटेगा ही नहीं, तो 40 इसका गुणनखंड नहीं होगा। गुणनखंड और गुणज के बारे में हम बहुत ही डिटेल में पढ़ाए हुए हैं एक वीडियो में, आप सर्च कर सकते हैं गुणनखंड और गुणज बाय प्रीतम सर या फिर Siddhartha Education Point, आपको मिल जाएगा, एकदम डिटेल में समझाए हुए हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी उसके बाद। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। ओके दोस्तों, देखिए अगला सवाल जो दिया गया है, पिछला CTET 21-22 में भर भर के क्वेश्चन दिया गया था, यानी हर सिटिंग में लगभग क्वेश्चन दिया गया था और आप सभी को ये सवाल देखे होंगे। आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए और आप सभी को उत्तर लगाइए, तब मजा आएगा। क्वेश्चन कहता है एक मानचित्र पर एक सेंटीमीटर 120 किलोमीटर को दर्शाता है के समान है, यदि पटना और कोलकाता के बीच दूरी 750 किलोमीटर है तो मानचित्र पर उनकी दूरी क्या है। ऑप्शन आपको दिए गए हैं साढ़े सात, दस, छह पॉइंट दो पांच और आठ सेंटीमीटर। तो देखिए यहां सवाल कहता है कि एक सेंटीमीटर बराबर एक सौ बीस एक सौ बीस किलोमीटर, तो आपको बोला है कि भैया ये बताओ कि साढ़े सात सौ किलोमीटर की दूरी है किसी दो शहर के बीच, पटना और कोलकाता के बीच, तो वो मानचित्र पर सेंटीमीटर में कितना दिखेगा। तो आपको करना क्या है ऐसे सवालों में कि 750 को डायरेक्ट 120 से भाग कर देंगे, क्योंकि हम ये देखेंगे कि 120 का कितना टुकड़ा इसमें है, क्योंकि 120 का मतलब एक सेंटीमीटर है, तो 120 जितना टुकड़ा होगा उतना सेंटीमीटर होगा, अगर दो टुकड़ा होगा तो दो, दो सेंटीमीटर होगा, पांच टुकड़ा होगा तो पांच सेंटीमीटर होगा, है ना। देखिए 12 से काट देते हैं, 3 से काटोगे 25, 3 से काटोगे 4, जब 25 को 4 से भाग करोगे तो इसका मान निकल के आएगा आठ, सॉरी आठ नहीं, छह चौक चौबीस, सवा छः, छः पॉइंट दो पाँच। देखिए ऑप्शन में दिया गया है छः पॉइंट दो पाँच सेंटीमीटर, यही आपका आंसर हो जाएगा। लग रहा है कि नहीं कि क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से बना जा सकता है, और आप लोग धैर्यपूर्वक बस एक एक क्वेश्चन को देखते जाइए। सेशन अच्छा लगे तो अपने दोस्त में शेयर जरूर करिए, क्योंकि अभी एग्जाम जो चल रहा है इसी पैटर्न पे क्वेश्चन आ रहा है, आप अपने दोस्तों से पता कर सकते हैं आप। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कहता है कि संख्या उनचास हजार पांच सौ बत्तीस।
का सन्निकट संख्या कौन सी होगी? सन्निकट संख्या किसका भाई? तो उनचास हजार पांच सौ बत्तीस का सन्निकट संख्या क्या होगी ये बताना है। सन्निकट क्या होता है भाई? सन्निकट होता है अप्रोक्स वैल्यू जो सबसे नजदीक हो सकता है, यानी राउंड फिगर। आप एकदम देहाती भाषा में आप सुनते हैं राउंड फिगर। जैसे मान लीजिए कहीं पर गए आप कुछ सामान खरीदने, वो बोल रहा है कि नहीं इसका दाम आठ टका बीस पैसा है। बोले भाई राउंड फिगर में लगा दो, तो क्या राउंड फिगर में वो नौ टका लगाएगा कि आठ टका लगाएगा? आठ टका लगाएगा। ऐसा क्यों बताइए? क्योंकि जब पॉइंट फाइव से बड़ा होता है तो उसे हम अगला संख्या में ले जाते हैं। जैसे आठ पॉइंट पांच इसको नौ में ले जाते हैं, नौ पॉइंट चार इसको दस में ले जाते हैं। नहीं नहीं नहीं, याद रखिएगा आठ पॉइंट पांच भी नौ में नहीं आता है, आठ पॉइंट पांच आठ में ही रहता है। पांच से बड़ा होगा तब ना भैया। और नौ पॉइंट चार है तो ये भी नौ में होगा, लेकिन नौ पॉइंट छह दस में चला जाएगा, आठ पॉइंट छह नौ में चला जाएगा। यानी पांच और पांच से नीचे रहे तो कोई चेंज नहीं होगा, यानी पीछे में आ जाएगा। और अगर पांच के ऊपर चला जाए तो अगला संख्या आ जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? अब देखो यहां उनचास हजार पांच सौ, तो यहां हमारा जब हजार में बात हो, जब हजार में बात हो तो पांच सौ बनता है क्या बॉर्डर, पांच सौ पार किया तो भाई अगला संख्या पहुंच जाइए। तो उनचास हजार पांच सौ बत्तीस का अगला कौन होगा राउंड फिगर में? पचास हजार। क्योंकि यहां क्या बोला है देखिए, यहां बोला है हजारवां मान क्या है, सन्निकट हजारवां मान क्या होगा, तो यहां सौ में बात नहीं किया है। अब एक चीज आपको और समझा दे, देखिए अगर नौ सौ पचास लिखा होता तब भाई इसका सन्निकट क्या होगा, तो इसका सन्निकट तो सौ में होगा, क्योंकि नौ सौ आठ सौ ऐसे बात चल रहा है, तो नौ सौ पचास तो भैया इसका सन्निकट नौ सौ ही होगा, क्योंकि पचास पार नहीं किया है। अगर नौ सौ साठ चला जाए तो इसका लिखेंगे हम हजार, यानी कि दस सौ, ठीक है। नौ सौ बीस लिखा रहे, इसको लिखेंगे हम नौ सौ। बोलो बात समझ में आ रहा है? ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन बढ़े, चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अब दोस्तों आपके स्क्रीन पर देखिए एक एवरेज का बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, और हम दावा करते हैं कि आप में से कोई भी स्टूडेंट इस क्वेश्चन को बिना जोड़ के भाग किए नहीं बना पाएंगे। अगर ऐसा है तो आपको हम चैलेंज करते हैं इसका उत्तर बिना जोड़ जोड़ गुड़ करके, नहीं तो पूरा कुल निकाल करके फिर भाग करके एवरेज जो निकालते हैं, कुल योग बटा कुल संख्या, उसके अलावा अगर किसी पास कोई अगर आइडिया है तो बना के दिखाएं हमको, ठीक है, और, और कमेंट करिए। क्वेश्चन कहता है पांच लड़कों की लंबाई एक सौ छियालीस सेंटीमीटर, एक सौ चौवन सेंटीमीटर, एक सौ चौसठ सेंटीमीटर, एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर, एक सौ अंठावन सेंटीमीटर रिकॉर्ड की गई, तो इन सब की औसत ऊंचाई कितनी है? तो औसत ऊंचाई देखिए इसका ऑप्शन दिया गया है एक सौ बावन सेंटीमीटर, एक सौ अंठावन सेंटीमीटर, एक सौ छप्पन और एक सौ चौवन सेंटीमीटर। अब हम दिखाते हैं कि इस सवाल के लिए बेहतर तरीका क्या होना चाहिए, आप इसको ध्यान से समझिएगा, ठीक है। और नहीं अगर आपको ये सवाल में अगर फंसना है तो फिर आप जो है अपने हिसाब से काम करिए, ठीक है।
देखिए यहाँ पे जो मान दिया गया है एक सौ छियालीस, एक सौ चौवन, एकदम बड़े ध्यान से समझिएगा। इस तरह के सवाल बड़े को एग्जाम में भी देखने को मिलता है और वहां पर भी विद्यार्थी लोग गलती कर बैठता है। पांच लड़के हैं, ठीक है। अब आपको इसमें हम एक बेसिक सा टेक्निक समझा रहे हैं, उस टेक्निक को ध्यान दीजिएगा। देखिए अगर इसमें अगर गौर करें तो कुछ मान 50 से नीचे है और कुछ मान 50 से ऊपर है। तो टेक्निक ये होगा कि जितनी संख्याएं हैं उसमें से एक बीच का कोई संख्या उठाइए। तो भैया बीच में एक संख्या हमको दिख रहा है एक सौ चौवन, जिसके नीचे भी कुछ कुछ है, एक दो ठो है, इसके ऊपर भी एक दो ठो संख्या है, ठीक है। तो एक सौ चौवन से एक सौ छियालीस आप बताइए कितना कम हुआ? तो भैया आप बोलेंगे माइनस आठ, कम मतलब माइनस लिखना है। एक सौ चौवन के बारे में कुछ अब नहीं करना है क्योंकि उसको संख्या तो हम ले ही लिए एवरेज। एक सौ चौसठ, ये एक सौ चौवन से कितना ज्यादा है बताया जाए, दस ज्यादा है। एक सौ अड़तालीस एक सौ चौवन से कितना कम है, तो भाई ये छह कम है। और एक सौ अंठावन एक सौ चौवन से कितना अधिक है, तो भाई चार अधिक है। अब देखिए दो ठो प्लस में है, दस और चार चौदह यानी प्लस चौदह, और आठ और छह माइनस चौदह, प्लस माइनस कट करके जीरो आ गया, यानी हमारे पास कुछ मान नहीं बचा। जब कुछ मान नहीं बचा तो जिसको हम माने थे एवरेज वही इसका उत्तर होगा। बना के आप चेक कर लीजिए, यही इसका उत्तर होगा एक सौ चौवन। ये अप्रोच होना चाहिए आपके अंदर, तब सवाल सॉल्व होगा और तब आएगा नंबर, ठीक है। बाकी एक तरीका और क्या है वो आप जानते हैं। अच्छा हाँ, एक सवाल यहां पर और कि सर अगर यहां कुछ बचता तो क्या करते हैं, है ना भाई। अगर यहां मान लेते हैं माइनस तीन बचता, सपोज जोड़ घटाव करने के बाद कितना बचता, माइनस तीन, तो माइनस तीन बचता तो हम क्या करते, एक सौ चौवन में तीन जोड़ देते, माइनस आने पर जोड़ देना है। और अगर प्लस तीन आता तो चौवन में यानी वन फिफ्टी फोर में हम तीन कम कर देते, प्लस आने पर कम कर देंगे और माइनस आने पर क्या करेंगे, जोड़ देंगे, ठीक है। लेकिन आया जीरो तो कुछ नहीं करेंगे। बाकी तरीका देखिए क्या है, आप जान रहे हैं, छह दस चौदह आठ बाईस और आठ तीस, हाथ में तीन, पंद्रह चौदह उनतीस, उनतीस और छः पैंतीस, दस पैंतालीस, पाँच पचास, दस साठ, दस सत्तर और चार चौहत्तर और तीन सत्तर। इसको पांच से भाग करेंगे, देखिए आपका मान एक सौ चौवन आ रहा होगा। बोलिए समझ में आ रहा है? ठीक है, इसको काटने पर एक सौ चौवन आ जाएगा, आप आसानी से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। यानी सात सौ सत्तर को हम पांच से भाग कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये तरीका तो भाई ओल्ड तरीका है, आप पहले जान ही रहे हैं, लेकिन जो तरीका आपको हम समझा रहे हैं उसको आप एकदम भली भांति प्रैक्टिस करिए, तब एग्जाम में टाइम बचेगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं।
दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर है कि 90 डिग्री से अधिक और 180 डिग्री से कम के कोण का क्या नाम है या उसे क्या कहते हैं। ऑप्शन देखिए दिया गया है, न्यून कोण या समकोण, अधिक कोण या प्रतिवर्तन कोण। तो भाई बताओ आप इसमें इसमें उत्तर क्या लगाओगे? 90 डिग्री से ज्यादा 180 से कम, तो भाई 90 डिग्री से ज्यादा 180 डिग्री से कम को हम लोग अधिक कोण कहते हैं। ऑप्शन नंबर जो सी दिया गया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है, अधिक कोण कहते हैं। लेकिन अगर 90 डिग्री हो तब उसे हम समकोण कहते हैं, और 90 डिग्री से कम रहे तो वह एक न्यून कोण होता है। प्रतिवर्तन कोण ऐसा कोई नाम है नहीं, ठीक है, तो वो ऐसे आपको डाइवर्ट करने के लिए दिया गया है। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन चलते हैं। अब देखिए अगला सवाल देखिए दिया गया है, निम्नलिखित आंकड़ों का माध्यिका ज्ञात करिए। ठीक है, माध्यिका दोस्तों अंग्रेजी में बोलते हैं हम लोग मीडियन। ठीक है, मान दिया गया है 24, 36, 46, 17, 18, 25 और 35। हम एक बार यहां लिख लेते हैं 24, 36, 46, 17, 18, 25, 35। ठीक है दोस्तों, ये है आपका संख्याएं। तो जब भी माध्यिका निकालनी हो, देखिए उसका एक बेहतरीन टेक्निक आपको समझा रहे हैं, उस टेक्निक पे ध्यान देंगे। क्या करें, इसे आरोही या अवरोही में लगा लीजिए। दोस्तों आरोही क्या हो गया बताइए तो, एसेंडिंग ऑर्डर, बढ़ते कदम, और अवरोही क्या हुआ, घटते कदम, पीछे आ रहे हैं। अवरोही घटते कदम और आरोही बढ़ते कदम। ठीक है, तो क्या करेंगे, पहले लेंगे हम 17, फिर लेंगे 18, फिर लेंगे 24, फिर 25, 25 के बाद कौन सा भाई, 25 के बाद 35 है, फिर 36 है और 46 है। गिन लें, 3 3 6 1 7, 3 3 6 1 7, वेरी गुड। अब इसमें से जो सबसे बीच में है, तो देखिए इधर से 3 उधर से 3, बीच में कौन आ गया भाई, 25 आ गया। तो इस 25 को ही क्या बोलेंगे, माध्यिका बोलेंगे, यानी मीडियन बोलेंगे। देखिए 25 आपको ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन नंबर सी में। अब आपके मन में एक सवाल चलेगा कि ठीक है सर, 7 था तो आप बड़े आसानी से एकदम उछल उछल के बोल दिए कि भैया बीच वाला मार दो, बीच वाला मार दो। अगर ये संख्या 6 ठो होता तब क्या करते, है ना, अगर ये संख्या 6 होता तब क्या करते आप, तो भाई 6 होता तो इन दोनों को जोड़ते हम, ठीक है, 6 होता तो 2 इधर से छोड़ देते और 2 इधर से छोड़ देते, यानी कि दोनों साइड से बराबर बराबर मात्रा में छोड़ देते। अगर मान लीजिए 10 रहे तब तो 4 4 छोड़ देंगे, 8 खत्म, बीच का 2 बच जाएगा, तो ये बीच का 2 उठा लेंगे, 29, उसको 2 से भाग कर देंगे, ये आ जाएगा आपका चौदह पॉइंट पांच, ये इसका होता उत्तर अगर यदि सात नहीं छह संख्याएं होती। समझ में आ रहा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, आसान क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। दोस्तों अगला सवाल फिर से आपका लिए एक आयतन का बेहतरीन क्वेश्चन, घनाभ से रिलेटेड। देखिए आयतन से जब भी क्वेश्चन पूछेगा तो घन या घनाभ से, तो घन या घनाभ के आपके सारे फॉर्मूला, उसके सारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। कभी कभी तो घनाभ से बेसिक सा क्वेश्चन पूछता है, आप क्वेश्चन देखिए आपके सामने दिख रहा है, क्योंकि क्वेश्चन पूछता है कि भाई एक घनाभ के बताओ कितने सतह है, कितने किनारे हैं, कितने कोण हैं, तो ऐसे सवालों को भी आप बड़े आसानी से बना सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ क्वेश्चन बोला है कि एक घनाभ की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई दी गई है, घनाभ का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। भैया ये टेट वाले जो है ना, ये कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल के पीछे पड़ गए हैं। ये जो है बिना कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछे इसको चैन नहीं है, और यही क्वेश्चन दे रहा है मैक्सिमम, ठीक है। टू इंटू, अब बताइए एल बी कितना, पाँच चार तीन, यानी पाँच गुने चार बीस, एल बी कितना हो गया पाँच गुने चार बीस, बी एच कितना हो गया चार तिया बारह, और एल एच कितना हो गया पाँच तिया पंद्रह, बीस पंद्रह पैंतीस, पैंतीस और दस पैंतालीस और दो सैंतालीस, यानी दो गुने सैंतालीस, ये मान आपका आएगा नाइन्टी फोर। देखिए ऑप्शन में दिया गया है नाइन्टी फोर सेंटीमीटर। अब ध्यान देंगे नाइन्टी से फोर सेंटीमीटर एक ही स्क्वायर भी ऑप्शन में है और क्यूब भी है, तो भैया आयतन हमेशा क्यूब में होता है, क्षेत्रफल हमेशा स्क्वायर में होता है, इन सब बातों को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि मजा आपको आ रहा होगा, ठीक है। और देखिए पढ़ाई में कभी-कभी क्या है ना कि मजा नहीं भी आ रहा हो, अगर आपके काम का चीज हो तो आप पढ़ लिया करिए। मजा तो पढ़ाई के बाद भी लिया जा सकता है, है कि नहीं। जब CTET निकल जाएगा तो मजा लिया जाएगा आराम से, अच्छे थोड़ा सा पढ़ भी लिया करिए। देखिए क्वेश्चन कहता है अगला, 315, 441 और तीन सौ संतावन। बोर्ड पे लिख देते हैं 315, 441 और तीन सौ संतावन का हमको एचसीएफ बताना है। ओके दोस्तों, ऑप्शन है आपके 17, 19, 21 और 16। अब बताइए कि आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो इस सवाल को बिना भाग विधि के अलावा बना सकते हैं। एक तो भाई होता है भाग विधि और एक होता है गुणनखंड विधि, यानी अभाज्य गुणनखंड विधि। इन दोनों के अलावा किसके पास टेक्निक है भैया? क्योंकि एलसीएम एचसीएफ हम पढ़ाए हैं, ऑनलाइन भी पढ़ाए हैं, और जो भी मेरे ऑफलाइन बैचेस के स्टूडेंट होंगे उसको पता होगा इसका टेक्निक क्या हो सकता है। बहुत ही आसान टेक्निक है। आपको बताए हैं कि अगर यदि एचसीएफ निकालने बोले तो दो सबसे नजदीक का संख्या को उठा लो। भैया उठा लिए तीन सौ पंद्रह, तीन सौ संतावन, उसका फटाक से अंतर कर दो, तो संतावन में पंद्रह चला गया, तो ये रहा पाँच छः और ये रहा चार।
है ना भाई, क्या सही है ना? अरे उल्टा हो गया जी, यहाँ हो गया सात में पाँच गया तो दो, ठीक है, बयालीस। अब आप देख रहे हैं, आपको तुरंत चेक करना कि क्या बयालीस ऑप्शन में है, तो भैया नहीं है, तो बयालीस किससे कटने वाला, इक्कीस से, मार दो उत्तर। इससे फास्ट क्या होगा बताओ, ठीक है, कि अगर यदि किसी भी संख्याओं का एचसीएफ निकालना है, चाहे वो संख्या कितनी ही क्यों दी हुई हो, कितनी बड़ी क्यों ना हो, तीन अंकों की संख्या हो, पांच अंकों का, चार अंकों का, दो अंकों का, कोई मैटर नहीं करता है। आप दो सबसे नजदीक संख्या उठाइए, उसका अंतर लीजिए। अगर अंतर ऑप्शन में नहीं है तो ये अंतर ठो किससे कटेगा भैया, इसको कौन काट देगा वो चेक कर लो। इक्कीस दूना बयालीस, इक्कीस आंसर मार दो, कुछ नहीं करना उसके बाद, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में, मजा आ रहा है। देखो अब धीरे क्या है कि हम खुद भी कुछ कुछ क्वेश्चन वाला मजा वाले क्वेश्चन ले रहे हैं ताकि आपको थोड़ा सा मजा आते चले जाए। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला सवाल देखिए आपके सामने है, कहता है जो संख्या दी गई इतनी बड़ी संख्या के वर्ग का इकाई अंक क्या होगा। वर्ग समझते हैं स्क्वायर। अब इसका वर्ग करना है और उसका निकालना है इकाई अंक, यानी यही करना है भाई, यही करना है। घुमा के पूछा, कहने से उल्टा पकड़ा है, संख्या में लिख दिया है वर्ग। अगर ऐसे बोलता तो फटाक से मार देते, नहीं मारते। अगर इतनी बड़ी संख्या है, कल को पूरा बोर्ड पूरा भर दे संख्या से, कोई मैटर नहीं करता है। अंतिम में क्या भाई, अंतिम में छह है, तो आप सबको एकदम याद रखो, रट रट लोगे, जीरो एक पांच छह, अगर इन चारों में से कोई भी लास्ट में दिख गया तो पावर यहां कुछ भी आ जाए, दो आ जाए, दो हजार आ जाए, दो लाख या दो करोड़ आ जाए, उससे मैटर नहीं करता है। अगर छह है तो इकाई अंक भैया छह ही होगा। इसका यूनिट डिजिट यानी इकाई अंक कितना होगा, छह ही होगा। अगर यहां पांच होता तो भी पांच होता, अगर एक होता तो भी एक होता, जीरो होता तो भी एक जीरो होता। समझ में आ गया आप लोग को? ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। आज एकदम आप लोग पूरा लाइव में एकदम पढ़िए, क्योंकि एग्जाम चल रहा है और हर कोई बोल रहा है भाई क्वेश्चन जो है Number system से भर भर के क्वेश्चन दे रहा है, तो आपको घबराना नहीं है। देखिए अगला सवाल जो है, ये सवाल आपका जो है time and speed and distance से है, और ये सवाल आपको थोड़ा सा घुमा फिरा के लिखता है, घबराइएगा नहीं। यहाँ थोड़ा आपको डायरेक्ट क्वेश्चन लिख दिए हैं, जैसे वहां बोलेगा एक ट्रेन दिल्ली से चली इतना बजे, मुंबई पहुंच गई इतना बजे, और उस ट्रेन की गति 35 किलोमीटर प्रति घंटा थी, तो बोलिए दोनों शहर के बीच की दूरी क्या है। तो भाई दूरी निकालने के लिए फॉर्मूला पता होना चाहिए ना, स्पीड गुणे समय होता है।
स्पीड इंटू क्या टाइम होता है। तो आप खैर टाइम निकाल लो कि दिल्ली से मुंबई जाने में टाइम कितना लगा होगा, है कि नहीं। तो यहाँ देखिए क्या किया गया है, क्वेश्चन के सामने आपका है, कहता है रेलगाड़ी 75 किलोमीटर प्रति घंटा की एक समान चाल से चल रही है। कहीं कहीं लिखेगा औसत चाल से, घबराने काम नहीं है, वो खाली ऐसे बकलोली किया हुआ है ना। एक समान चाल से चल रही है, वह 20 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी। स्पीड है आपका 75 किलोमीटर प्रति घंटा और टाइम है आपका 20 मिनट। आप एक बात ध्यान रखेंगे, ऑप्शन जरूर देख लीजिए कि ऑप्शन किलोमीटर में है कि मीटर में है, है ना। तो देखिए ऑप्शन सब किसमें है, किलोमीटर में है। इसका मतलब है कि समय को हमको क्या करना होगा, आवर में चेंज करना होगा। आवर में जैसे चेंज करोगे एक बटा तीन घंटा बन जाएगा। अब हम स्पीड निकालेंगे, सॉरी दूरी निकालेंगे, तो स्पीड कितना है 75, इसको टाइम एक बटे तीन से इसको गुना कर देंगे तो पंद्रह तिया पचहत्तर, यानी देखिए, ओ सॉरी लगता है दिमाग घूम रहा है क्या, <laughs> पच्चीस तिया पचहत्तर, यानी इसका आंसर देखिए होगा पच्चीस किलोमीटर, ऑप्शन नंबर देखिए ए में दिया गया है। ओके दोस्तों, अब दोस्तों आपके सामने देखिए स्क्रीन पर जो सवाल दिख रहा है, इस सवाल को बनाने के तो कई तरीके हैं। यह सवाल एक्चुअली में किस टॉपिक का बताइए, एलसीएम का है। तो ये सवाल आप में से सभी कोई ट्राई कर सकते हैं, सब बना सकते हैं, लेकिन मेरा जो टेक्निक होगा आप उस टेक्निक को देखेंगे और आपको लग जाएगा कि इस तरह का सवाल बनाने के लिए सर आपका तरीका ही सबसे बेस्ट तरीका है। देखिए कहता है कि 12, 18 और 20 से पूरी तरह से विभाजित होने वाली तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या है। 12, 18 और 20 से, ठीक है। संख्याएं देखिए ऑप्शन दिया हुआ है 990, 900, 980 और 920। अब हम चाहेंगे कि आप लोग पहले इसका उत्तर कमेंट करें, ठीक है। आप लोग अपना पहले वीडियो को पॉज कर लीजिए और इसको क्वेश्चन को बनाइए। और इस तरह के सवाल टेट में ना खूब क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तो आपको इस तरह क्वेश्चन बनाना ही पड़ेगा। अब देखिए एक तरीका होता है कि भैया हम एलसीएम निकाल लें और देख लें कि एलसीएम से कौन जुड़ा हुआ है, मार देंगे उत्तर। लेकिन अब आपको हम एक बेहतरीन तरीका सिखा रहे हैं, उसको ध्यान दीजिएगा। क्या इन किसी संख्याओं में तीनों में से कहीं पर 9 है? देखिए ये दुनिया में कोई ऐसा एलसीएम का क्वेश्चन नहीं बना जिसमें 3 या 9 दोनों नहीं, कभी कभी दोनों हो सकता है, या तो 3 या 9 रहे या तो फिर दोनों रहे। देखिए यहां पर 3 भी है, यहां भी 3 है, यहां पर 4 भी है, 9 भी है, यानी कि ये क्वेश्चन बहुत ही आसानी से बन सकता है। अगर इन तीनों का कटने वाली संख्या अगर हम ढूंढ रहे हैं तो भैया अगर इसमें 9 है तो वो 9 से भी कटेगा ना, और 9 से काटने का नियम क्या है पता है? भाजकता आप लोग पढ़े होंगे, जो नहीं पढ़े हैं अभी भी जाकर के मेरा Number system का प्लेलिस्ट खोलिए और जाकर बढ़िया से देखिए।
नौ से कटने का नियम है कि जोड़ने पर नौ होना चाहिए, नौ दो ग्यारह कहाँ हुआ जी, नहीं हुआ। नौ आठ सत्रह ये भी नहीं हुआ। देखो जोड़ने पर नौ जीरो जीरो नौ तो हो गया भैया, नौ नौ अठारह, अठारह तो नौ से कटता है, तो इन दोनों में से कोई कोई अब उत्तर होगा। अब हम इन दोनों पे फोकस करेंगे। बारह में देखिए क्या है, चार है। और एक चीज और, और ध्यान रखिएगा कि जब नौ से चेक कर लिए तो फिर तीन से चेक नहीं करना। बोलो क्यों? क्योंकि भाई नौ में तीन है ना, अगर नौ से कट गया, अगर बापे से कटा तो फिर बच्चा से कटबे नहीं करेगा। बात समझ में आ रहा कि नहीं? ठीक है, तो तीन अगर नौ से कटा तो तीन से कटेगा ही, तो तीन से चेक नहीं करना, तो अब चेक करना चार से। चार का नियम पता होगा आप लोग को कि चार से कोई संख्या तभी कटेगी जब किसी संख्या का अंतिम दो कट जाए या अंतिम दो शून्य हो। तो अंतिम दो शून्य किसमें है? नौ सौ में, उत्तर ही होगा नौ सौ। मजा आ रहा है, लग रहा है कि मैथ इस तरह से बनना चाहिए। ठीक है, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि भाई आप जितने भी टेट के विद्यार्थी हैं, जो भी हमारे भावी शिक्षक सब हैं, आप लोग थोड़ा सा गणित बढ़िया से सीखें और गणित जाके आप अच्छों से अच्छे से बच्चों को पढ़ाएं भी, बच्चे को अच्छे से सिखाएं भी, जिस तरह से आपको हम सिखाने का प्रयास कर रहे हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों अगला सवाल जो आपको दिए हैं, ये पता नहीं जब से दो ग्यारह से CTET शुरू हुई है ना, तब से लेकर के अब तक पूछते आ रहा है, पूछते आ रहा है। यानी ये टेट का एकदम फेवरेट क्वेश्चन में से एक आता है, क्योंकि ये संख्याओं के निर्माण से संबंधित सवाल है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन रहता है। क्वेश्चन पढ़िए आप लोग, कहता है तीन, पांच और सात द्वारा निर्मित सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं के बीच अंतर बताना है। तीन, पांच और सात, तीन, पांच और सात, इन तीनों के प्रयोग से सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का निर्माण। तो भाई आप में से बहुत किसी को बड़ी संख्या और छोटी संख्या निकालने ही नहीं आ रहा है, बनाने ही नहीं आ रहा है। अब जिनको नहीं आ रहा है एकदम ईमानदारी पूर्वक मन सुनो भाई हमको नहीं आता है, हमको सीखना है। तो जब दिए गए अंकों को प्रयोग करते हुए बड़ी संख्या निकाल बनानी हो तो बड़ी में सबसे पहले सबसे बड़ा लेंगे आप, उसके बाद जो बड़ा है उसको लेंगे, उसके बाद जो बड़ा है उसको लेंगे। ठीक है, यानी क्रम से आप बड़ा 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 ले लेंगे। ठीक है, बड़ा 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 ले लेंगे। अब क्या करेंगे, आप छोटी संख्या लेंगे तो छोटी में सबसे छोटी, फिर उसके बाद सेकेंड वाली छोटी और उसके बाद थर्ड वाली छोटी। यानी जो संख्या बड़ी बनाए थे उसका बिल्कुल उल्टा कर देना है, तो आपको क्या मिल जाएगा, छोटी संख्या मिल जाएगा। ओके दोस्तों, अब इन दोनों का अंतर दिखना है। तेरह में सात गया छः, चार में यानी चार मतलब कि कितना हो गया ये, चौदह में पाँच गया तो नौ, यहाँ बचा छः, छः में तीन गया तो तीन। देखिए आपके ऑप्शन में कहीं पर तीन सौ छियानवे है, देखिए बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर ए में ही दिया गया है। अब हम आपको इसी सवाल में एक बेसिक सा बात पूछते हैं।
इस सवाल में ही आपको एक बेसिक क्वेश्चन पूछते हैं और आप सभी कोई कमेंट करिए, जो लोग वीडियो देख रहे हैं एकदम सभी कोई बताइए कि इससे छोटी संख्या क्या बनाई जा सकती है। ध्यान रखेंगे, ठीक है, छोटी संख्या, इससे छोटी संख्या क्या बनाई जा सकती है, सभी कोई कमेंट करें ताकि हमको भी लगे कि भाई आप बहुत ही दिल से पढ़ रहे हैं और जो आपको हम पढ़ा रहे हैं आप वो दिल से जो है सीख रहे हैं, ठीक है, अच्छे से मन लगा के पढ़ रहे हैं। देखिए छोटी संख्या जब निकालनी है तो सबसे छोटा अंक जीरो, उसके बाद छोटा कौन तीन, उसके बाद चार, उसके बाद पांच। ध्यान रखेंगे यहां पर एक बात आपको और चीज ध्यान रखना है कि इसमें हम ये कंडीशन नहीं दिए हैं कि तीन अंक की संख्या बनेगी कि चार अंक की बनेगी। हम केवल क्या बोले, इन अंकों को प्रयोग करते हुए छोटी संख्या बनाएं। तो छोटी संख्या भैया ये रहा जीरो तीन सौ पैंतालीस, यानी एक्चुअल में संख्या कितनी होगी तीन सौ पैंतालीस, क्योंकि जीरो आगे तो वैल्यू होता नहीं है। लेकिन अगर आपको कह दे कि इन चारों को प्रयोग करते हुए चार अंकों की छोटी संख्या बताएं, तब आप जीरो आगे नहीं ले सकते, तब आप जीरो के बाद जो बड़ी है उसको लेंगे, फिर जीरो, फिर चार, फिर पांच, तीस पैंतालीस हो जाएगा इसका छोटी बड़ी संख्या, सॉरी छोटी संख्या। ओके दोस्तों, समझ में आ रहा है आपको, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं। इस पर भी हम एक वीडियो बना के डाले हुए हैं अलग से, आप उसको भी सर्च करके देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो भाई आज के सेशन का देखिए अंतिम सवाल आपके स्क्रीन पर है, क्योंकि अब मेरा भी मुंह सूखने लगा है, ठीक है, और सभी टाइप के सवाल आपको दिखाने का हम प्रयास हम कर रहे हैं। और आप में से जिन भी लोगों को लगा भाई ये आप सर भिन्न का क्वेश्चन तो लिए ही नहीं, भिन्न का सवाल तो भर भर के पूछ रहा है, कल के ही एग्जाम में तीन से चार क्वेश्चन केवल भिन्न से दिया गया है, तो हम भिन्न से जितने भी टाइप के सवाल पूछे जा सकते हैं उसका अलग से सेपरेट वीडियो बना के डाले हुए हैं। आप, आप सर्च कर सकते हैं भिन्न CTET भिन्न बाय मेरा नाम लिखे हुए सर्च करेंगे तो वो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है कि वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें जिससे संख्या इक्यासी को भाग देने पर भागफल एक पूर्ण घन प्राप्त हो जाए, पूर्ण घन प्राप्त हो जाए। यानी कि आपको इक्यासी को ऐसी एक संख्या से भाग करना है तो भागफल जो प्राप्त होगी वो घन मिलना चाहिए। अब देखिए ऑप्शन ले लेते हैं, सत्ताईस, नौ, इक्यासी और तीन, यही चार आपके ऑप्शंस हैं। और भाग किसको करना है, इक्यासी को। तो भैया इक्यासी को अगर सत्ताईस से भाग करेंगे तो तीन मिलेगा, तीन किसी का भी घन नहीं होता, काटो इसको। नौ से काटोगे तो नौ बार में कटेगा, नौ किसी का घन नहीं होता है, वर्ग होता है। इक्यासी से काटोगे तो कोई बचबे नहीं करेगा। तीन से काटोगे, अगर तीन से काटोगे तो बचेगा सत्ताईस, तीन से काटोगे इक्कीस को सत्ताईस, और सत्ताईस तीन का क्यूब होता है। तो इसका उत्तर दोस्तों क्या हो जाएगा, तीन। बात समझ में आ गया? तो आपको आज का सेशन कैसा लगा आप कमेंट करें और पूरे एनर्जी के साथ पढ़ते रहें। तब तक के लिए जय हिंद।